हेलो फ्रेंड्स क्या हालें कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं साब ठीक ठाक होंगे और वेलकम करता हूं हमारे चेनल तिपाल टिप्स में देवर वेवर्स आज मैं आपको क्लोब में टेबलेट 50 मिली गिराम के बारे में इंफर्मेशन दूँगा कि इस टेबलेट के बेनिफेट क्या हैं साइड इफेक्ट क्या हैं और किसे इस्तमाल करते हैं क्लोब में टेबलेट जो शादी शुदा खवातिन के लिए हैं और वो खवातिन जिनकी उलाद नहीं होती और वो जिनकी प्रिग्रियंस से मुस्बत नहीं होती क्लोब में टेबल सिटी रैड्स और इसका जेनर केटरगेरी काम आवलिशन पर काम करते हैं आवलिशन का मतलब के बेजादानी बेजवी सेंडो की रही को मुत्रिक करके काम करता है कलो मेड टेबलेट बांजबन की कुछ इक्साम के लिए इस्तमाल किया जाता है उन खुआतीन में जो मुनासिब तरीके से बेजवी नहीं होती कलो मेड टेबलेट शादी शुदा खुआतीन के लिए हैं ये टेबलेट बचादानी को त्यार करती हैं और इससे हमल के मौक्ट बढ़ जाते हैं एक तो ये है कि ये टेबलेट बचादानी को जार करता है और दूसरी बात ये कि वो खातीन बेहने जिनको इंगलेश में ओलेशन्स और उर्दू में बेजवी अंडे भी कहते हैं और उन अंडों का खारज नहीं होना और उसकी वज़ा से अमल नहीं बनना प्रेग्रेंसी क्यों के बर जाते हैं और प्रेग्रेंसी मुस्बथ हो जाती है अगर दूट पिलाती फातीन माउं की महवारी अहला नहीं बनना है थनुक्त T multiplex के clomass के स्माल से ये टेबलेट इस्तमाल करने से मेंसेज रेगुलर हो जाते हैं और मेंसेज के रेगुलर होने की निशानदाई है कि प्रिग्रेंसी पोजिटिव हो जाती है और हाँ अगर मेंसेज रेगुलर नहीं होते तो प्रिग्रेंसी भी लेगिटिव हो जाती है Friends, अब इसके यूजेस के बारे में बताओं के इस टेबलेट को कैसे इस्तमाल करना है। इसकी खुराक महोरी यानि मेंसेस के तीसरे दिन से शरू करें और आठ दिन तक इस्तमाल करें। एक गोली यानि एक टेबले रुसाना खाना खाने के बाद अगर दूसरे मेहने तक हमल नहीं होता तो फिर मेंसस के तीसरे दिन से एक गोली सुबा और एक गोली शाम को खाना खाने के बाद इस्तमाल करें अगर तीसरे मेहने में भी हमल मुस्बत नहीं होते तो फिर इस्तमाल ना करें आप से एडवाइस की जाती है कि इस टेबलेट का इस्तमाल करना बंद कर दें क्योंकि प्रग्रेंसी उस वजवाद की वज़ा से मुस्बत नहीं होती जो ये टेबलेट रीकवर नहीं कर सकेगी देरवेवर्स अब आते हैं क्लोमेट टेबलेट के सैड इफेक्ट की तरफ इस टेबलेट को लेने से ये सैड इफेक्ट हो सकते हैं मदलिया सकती है मञसल स्पैन यानि पठों में दार्द को सकता है उल्टी हो सकती है अलर्जी हो सकती है सर चक्रा सकता है और सांस लेने में तकलीफ tenant की हैं देर वावर्स ये ये थे इस टेबलेट के सैड इफेक्ट और अगर कोई भी मेडिसन है तो आप अपने डाक्टर से भी कमिट किये बगर कोई भी मेडिसन इस्तमाल ना करें अगर आपको हमारी इंफर्मेशन पसंद आई तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें